नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study Sunny Edu classes में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 8 जून 2023 के फ़र्स्ट Shift क्वेश्चन को, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए गए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और ट्रेंडिंग टॉपिक होने वाला है, तो इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो इसी के साथ देर न करते हुए आज की इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पहले महाधिवक्ता कौन थे? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है एम अधिकारी। देखिए फिर एम अधिकारी जो थे वो मध्य प्रदेश के पहले महाधिवक्ता के रूप में नियुक्त किए गए थे। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता कार्यालय नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश राज्य के गठन पर अस्तित्व आए थे। देखिए फ्रेंड्स, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के अनुसार जब मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी तो उस समय मध्य प्रदेश के पहले महाधिवक्ता के रूप में एम के अधिकारी को नियुक्त किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला विदेश मंत्री कौन थी? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है इंदिरा गांधी। देखिए फ्रेंड्स, इंदिरा गांधी भारत की प्रथम महिला विदेश मंत्री के रूप में नियुक्त की गई थी, जिनका नाम इंदिरा गांधी था। देखिए फ्रेंड्स, भारत के विदेश मंत्री बनने वाली पहली महिला इंदिरा गांधी थी और सुषमा स्वराज भारत की विदेश मंत्री बनने वाली दूसरी महिला थी। देखिए फ्रेंड्स, यह सुषमा स्वराज वह 2014 में नरेंद्र मोदी कैबिनेट में विदेश मंत्री बनी थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में बुद्ध जम्बू द्वीप कहाँ स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है सांची। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश के अंदर बुद्ध जम्बू द्वीप कहाँ स्थित है? तो सांची के अंदर स्थित है। देखिए फ्रेंड्स, बुद्ध जम्बू द्वीप भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई सांची संग्रहालय के सामने 17 एकड़ का मनोरंजन उद्यान है। इसे गौतम बुद्ध और सम्राट अशोक के जीवन और उपदेशों के विकसित किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, इसके परिसर के अंदर मंडप है जो दर्शकों को बौद्ध धर्म के चार महान सत्यों के बारे में बताता है। देखिए फ्रेंड्स, सांची एक बौद्ध परिसर है जो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में अपने महान स्तूप के लिए प्रसिद्ध है। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को समझने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन मिलते रहे। देखिए फ्रेंड्स, ये क्लास आपको कहीं ना कहीं पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके लिए प्रसिद्ध है?
गिर राष्ट्रीय उद्यान।
तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है एशियाई शेर के लिए गिर राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है ये एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो सभी एग्जाम्स के क्वेश्चन जो मैं आपको एनालिसिस करा रहा हूँ ये आपके जेल प्रहरी एवं वन रक्षक एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, सिवाई शेर, भारतीय शेर या एशियाई शेर भारत में पाई जाने वाली पांच बड़ी बिल्ली प्रजातियों में से एक हैं जो गुजरात राज्य के गिर राष्ट्रीय उद्यान में एक ही आबादी में मौजूद हैं। देखिए फ्रेंड्स, एशियाई शेर का वैज्ञानिक नाम पैसेल्स लियो पार्सिका है और इसे IUCN सूची में लाल सूची के तहत लुप्त प्रजातियों के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। देखिए फिर वर्तमान में भारत में लगभग 140 राष्ट्रीय उद्यान हैं, जिनमें सबसे पुराना जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है जो उत्तराखंड में स्थित है। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में लॉन्च पैड योजना किस विभाग ने शुरू की है? तो देखिए फिर सही आंसर है महिला और बाल विकास विभाग द्वारा मध्य प्रदेश के अंदर लॉन्च पैड योजना विभाग शुरू की है। देखिए फिर महिला और बाल विकास विभाग के द्वारा लॉन्च पैड योजना शुरू किया गया है। देखिए फिर मध्य प्रदेश सरकार ने बाल देखभाल संस्थानों के बाहर में निकलने वाले 18 वर्ष की आयु पूरी करने वाले लड़के और लड़कियों के लिए लॉन्च पैड योजना की शुरुआत की है और इस योजना को राज्य महिला और बाल बाल विकास द्वारा इन युवाओं को एक मंच प्रदान करने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, जिसके माध्यम से वे अपनी शिक्षा और प्रशिक्षण जारी रखकर आत्मनिर्भर बन सकेंगे। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरगी बांध किस नदी पर है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है नर्मदा नदी पर। देखिए फ्रेंड्स ये जो बरगी बांध बनाया गया है वो नर्मदा नदी पर बनाया गया है। देखिए फ्रेंड्स जबलपुर की बरगी धाम नर्मदा नदी पर बने तीस बांधों में से एक महत्वपूर्ण बांध है। इस बांध का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि यह जबलपुर और आसपास के क्षेत्रों में जल की आपूर्ति का एक प्रमुख स्रोत है। देखिए फ्रेंड्स यह गुरुत्वीय बंद बांध है, इसका निर्माण उन्नीस सौ अट्ठासी में पूरा हुआ था। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदी कोलू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए फिर सही आंसर है कर्नाटक राज्य। देखिए फिर नंदी कोलू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो एक कर्नाटक राज्य से संबंधित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कयाल के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है केरल राज्य। देखिए फ्रेंड्स जो केरल राज्य है ये कयाल के लिए प्रसिद्ध है। देखिए फ्रेंड्स केरल में लेग्यून झीलों को कयाल के रूप में जाना जाता है। कवाल का शब्द बैकवाटर है और केरल बैकवाटर खारे लैगून और झीलों का एक तंत्र है और वेंडनाड कपाल में भारत की सबसे लंबी झील है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में मालवा की कौन सी जनजाति है वो अपने को राजपूत मानती है? तो देखिए फिर सही आंसर है संतिया। देखिए फिर मध्य प्रदेश में मालवा की जनजाति कौन सी है वो सांतिया है, वो अपने को राजपूत मानती है। आप सभी ध्यान रखिएगा। देखिए फिर सांतिया मालवा एक जनजाति है जो अपने खुद के मूल रूप से राजपूत मानती है। देखिए फ्रेंड्स बैगा स्वयं को द्रविड़ के वंशज मानते हैं और यह जनजाति मंडला, बालाघाट, शहडोल और सीधी जिलों में पाई जाती है। देखिए फिर छिंदवाड़ा में पातालकोट लगभग 90% जनसंख्या भरिया की है और यह वे कृषि मजदूरों के रूप में काम करने वाले सात वंश मजदूर सुंदर कोटि और अन्य वस्तुएं बनाते हैं। आप सभी ध्यान रखिएगा, सुंदर टोकरी और अन्य वस्तुएं बनाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचतंत्र की कथाएं किसके द्वारा लिखी गई थी? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है विष्णु शर्मा। देखिए फ्रेंड्स ये पंचतंत्र की कथाएं विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी गई थी। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ कई एग्जामों के अंदर रिपीट हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स पंचतंत्र का अंत पांच ग्रंथ है और यह संभवतः भारतीय कथाओं का सबसे पुराना जीवित संग्रह है। देखिए फ्रेंड्स यह एक हिंदू विद्वान पंडित विष्णु शर्मा द्वारा 200 ईसा पूर्व के आसपास लिखा गया है। देखिए फ्रेंड्स पंचतंत्र का फारसी, सरियाई, अरबी भाषाओं जैसी अन्य भाषाओं में अनुवाद किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है उत्तराखंड राज्य में गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन मिलते रहे। देखिए फ्रेंड्स क्लास आपको कहीं ना कहीं पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए कि देखिए फ्रेंड्स आपका लाइक ही हमारे क्लास को डिपेंड करता है कि हमारा क्लास कैसा है। इसके बाद देखते हैं फ्रेंड्स इसकी स्थापना, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 16 सितंबर उन्नीस सौ नवासी को उत्तराखंड के उत्तर उत्तरकाशी जिले में किया गया था और इसका क्षेत्रफल 2390 वर्ग मीटर है और यह गंगामुखी का स्रोत का यहाँ स्थित है और यहाँ भरल की आबादी में उल्लेखनीय है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ कस्तूरी मृग, हिंद तेंदुआ और हिमालय तरक भी पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा स्थल यूनेस्को में शामिल है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है भीमबेटका। देखिए फ्रेंड्स ये भीमबेटका मध्य प्रदेश का यह स्थल है जो यूनेस्को में शामिल किया गया है, जिसका नाम भीमबेटका है। देखिए फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के राज्य के रायसेन जिले में एक विश्व धरोहर स्थल भीमबेटका अपने प्रौद्योगिक ऐतिहासिक शैलाश्रयों के लिए जाना जाता है और इसे यूनेस्को में शामिल किया गया है। देखिए फ्रेंड्स यह यूनेस्को में विश्व धरोहर स्थल है जिसे सात पहाड़ियाँ और 10 किलोमीटर से अधिक दूरी की है और इस वर्ष में 2003 के ने नामित किया गया था।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती मनाने के लिए बनाए गए यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का नाम बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। देखिए फ्रेंड्स महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती मनाने के लिए बनाए गए यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का नाम है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। देखिए फ्रेंड्स छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जिसे इंग्लिश में सी एस एम टी के नाम से भी जानते हैं और ये अठारह सौ सतासी में महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती मनाने के उपलक्ष्य में बनाया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक क्वेश्चन और बन सकता है कि छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस कब और कहाँ बनाया गया था। तो देखिए फ्रेंड्स छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मध्य प्रदेश के अंदर अठारह सौ सतासी ईस्वी में बनाया गया था। देखिए फ्रेंड्स इसे 2004 ईस्वी में यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस आईपीएस अधिकारी का नाम बताइए जिसे उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में तिहाड़ जेल में सुधार के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है किरण बेदी। देखिए फ्रेंड्स उस अधिकारी का नाम है किरण बेदी जिसे उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में तिहाड़ जेल में सुधार के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स किरण बेदी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पहली भारतीय महिला आईपीएस अधिकारी बनी थी। देखिए फ्रेंड्स तिहाड़ जेल में विभिन्न सुधारों के लिए किरण बेदी को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। देखिए फ्रेंड्स यह पुदुचेरी के वर्तमान राज्य उपराज्यपाल भी हैं, आप सभी ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और बन सकता है कि भारत की पहली आईपीएस अधिकारी कौन थी? तो ये भारत की पहली आईपीएस अधिकारी थी जिनका नाम किरण बेदी है और ये भारत की पहली अधिकारी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में बनी थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है राजस्थान। देखिए फ्रेंड्स राजस्थान उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य बना है। यही दूसरा राज्य की बात करें तो वो राज्य बना है आंध्र प्रदेश। देखिए फ्रेंड्स पंचायती राज प्रणाली पहली बार राजस्थान ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर जिले में स्थापित की गई थी। देखिए फ्रेंड्स दूसरे में जबकि दूसरा राज्य बना है आंध्र प्रदेश, आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है गन कैरेज फैक्ट्री मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है जबलपुर। देखिए friends gun carriage factory Madhya Pradesh के जबलपुर जिले में स्थित है, आप सभी ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स यह मध्य प्रदेश के जबलपुर में स्थित है और यह रक्षा उत्पादन विभाग रक्षा मंत्रालय के अधीन आयुध निर्माणी बोर्ड एक इकाई है। इसकी स्थापना 1904 में हुई थी। देखिए फ्रेंड्स राज्यपाल जो हैं वो हैं मध्य प्रदेश के मंगू सिंह पटेल और मुख्यमंत्री जो हैं वो हैं शिवराज सिंह चौहान। देखिए फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के अंदर लोकसभा की सीट उनतीस है और राज्यसभा की सीट ग्यारह है, आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स एक क्लास आपको कहीं ना कहीं पसंद आ रही है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस जंतु के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है गैंडा। देखिए फ्रेंड्स काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान गैंडा जंतु के लिए प्रसिद्ध है। देखिए फ्रेंड्स काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा निवास स्थान होने के कारण होने के लिए प्रसिद्ध है। देखिए फ्रेंड्स काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। इसके यूनेस्को देखिए फ्रेंड्स काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा 1985 में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा द्वारा अंतरिक्ष शटल में प्रयुक्त ईंधन है। तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है तरल हाइड्रोजन। देखिए फ्रेंड्स नासा द्वारा अंतरिक्ष शटल में प्रयुक्त ईंधन माना जाता है तो वो माना जाता है तरल हाइड्रोजन को माना जाता है। आप सभी याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। देखिए friends the discovery of India पुस्तक भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखी गई है। देखिए फ्रेंड्स जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे और साथ ही भारतीय राजनीति का एक मुख्य व्यक्तित्व था इनके पास। देखिए फ्रेंड्स 15 अगस्त को उन्होंने भाग्य के साथ प्रयास शीर्षक के साथ अपना अभिषेकात्मक भाषण का भी शुरुआत किए थे। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचने वाली भारत की पहली महिला कौन थी? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है बछेंद्री पाल। देखिए फ्रेंड्स बछेंद्री पाल माउंट एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचने वाली भारतीय महिला हैं जिनका नाम बछेंद्री पाल है। देखिए फ्रेंड्स वह एक भारतीय पर्वतारोही हैं और यह उन्नीस सौ चौरासी में माउंट एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचने वाली भारत की पहली महिला बनी है जिनका नाम बछेंद्री पाल है। देखिए फ्रेंड्स उन्होंने उन 2019 में भारत सरकार द्वारा पद्मा भूषण पुरस्कार भी दिया गया है जिनका नाम बछेंद्री पाल है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत अभियान की टैगलाइन क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है स्वच्छता ही सेवा है, गंदगी जानलेवा है, हर नागरिक का हो ये सपना, स्वच्छ हो संपूर्ण भारत अपना। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, नृत्य महोत्सव के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है खजुराहो। देखिए फ्रेंड्स ये जो खजुराहो का शहर है ये नृत्य महोत्सव के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स मध्य प्रदेश कला परिषद खजुराहो नृत्य महोत्सव प्रतिवर्ष मनाया जाता है और यह 2010 से शुरू हुआ था और 1 फरवरी 7 से मनाया तक जाया जाता है। आप सभी ध्यान रखिएगा।